Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। गाइस मैं आपको क्या ही बताऊं, मेरे साथ एक हफ्ते से ना क्या क्या हो रहा है। सबसे पहले तो मैं बीमार हो गई, मैं दो तीन दिन वीडियो शूट ही नहीं कर पाई। फिर मैंने आखिर में जब मैं थोड़ी ठीक हुई, मैंने एक वीडियो शूट की। Then जब मैंने उससे लैपटॉप में कॉपी किया, then मेरे मुझसे पता नहीं कैसे वो फोल्डर ही डिलीट हो गया। उसके बाद इतना ज़्यादा दिमाग ख़राब हुआ। उसके बाद मैंने जब ये वाली वीडियो शूट की, ठीक है, माइक वगैरह लगाया कैमरे में, जब मैंने इसे कॉपी किया, देखा इसमें जो वॉइस थी वो भी नहीं आई। मतलब टोटली एक हफ्ते से इतनी ज़्यादा पता नहीं क्या हो गया है, कुछ भी अच्छे से हो ही नहीं पा रहा है। सो, मैंने सोचा क्यों इतनी मेहनत की है, इसीलिए मैंने वीडियो को वेस्ट नहीं जाने दिया। इतनी मेहनत की थी गाइस, पहले डिलीट हो गई, उसके बाद वॉइस नहीं आई। सो, मैंने सोचा इस वीडियो को मैं वॉइस ओवर करके अपलोड कर दूंगी। सो गाइस, जैसे कि आपने टाइटल में देख ही लिया होगा, मैंने इस वीडियो में आलिया भट्ट के वटा झुमका जो look है वो क्रिएट करने की कोशिश की है, ट्राई की है। जैसे उन्होंने Makeup किया है सेम वैसे ही मैंने ट्राई किया है कि वैसा look क्रिएट हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले मैं अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करूँगी। मॉइस्चराइज़र मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे Dot & Key का वाटरमेलन, क्योंकि जैसे कि आलिया भट्ट ने ना ही ज़्यादा ड्यूई Makeup किया है ना ही ज़्यादा ड्राई है, बहुत ही सटल सा Makeup किया है उन्होंने इस look में, इसीलिए मैं ये वाला जो मॉइस्चराइज़र है वो यूज़ कर रही हूँ। इसके साथ आपका फेस ज़्यादा ऑयली भी नहीं लगेगा और ना ही ज़्यादा मैट लगेगा। बहुत ही अच्छे से आपके फेस को ये वाला मॉइस्चराइज़र जो है आपके फेस को मॉइस्चराइज़ कर देगा। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे कलर बार का प्राइमर। बहुत ही अमेजिंग वाला प्राइमर है गाइस। अगर आप प्राइमर यूज़ नहीं करोगे ना, अगर आपके ओपन पोर्स हैं तो Makeup के बाद ना वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब, बहुत ज़्यादा बुरे लगते हैं। सो, मैंने यहाँ पे अपने फिंगर टिप में प्राइमर लिया, थोड़ा सा उसे रब करके थोड़ा सा एक्टिव किया। पे मेरे ओपन पोर्स है वहाँ वहाँ पे इसे अप्लाई मैंने कर लिया। फुल फेस पे मैंने नहीं अप्लाई किया, सिर्फ जहाँ पे ओपन पोर्स है वहीं पे इसे अप्लाई किया है, ताकि जो हमारे पोर्स हैं वो ब्लर आउट हो जाएँ, ताकि Makeup जो है ना वो आपके पोर्स के अंदर फिल ना होए। सो नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ फाउंडेशन मेबलिन फिट मी की। इसका शेड है वन ट्वेंटी। इसके मैं टू पंप्स लूँगी, then उसे अपने फुल फेस पे स्प्रेड कर लूँगी हैंड्स के साथ। डॉट डॉट नहीं बनाऊँगी, फुल फेस पे ना अच्छे से ना हैंड के साथ अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी, ताकि ना ऐसा ना हो कहीं पे ज़्यादा फाउंडेशन लग जाए कहीं पे कम, ताकि इक्वल सी फाउंडेशन लगे हर जगह पे। नेक हो गया, ईयर हो गया, सभी पार्ट्स पे मैं फाउंडेशन को अप्लाई कर लूँगी। अप्लाई करने के बाद इसे मैं एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर के साथ अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। गाइज़ इस फाउंडेशन की कवरेज है ना मीडियम कवरेज है। Then देख रहे हैं आप, मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ यहाँ पे अच्छे से, आपको भी ब्लेंड कर लेना है।
नेक्स्ट गाइज, मैं अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ करना भूल गई थी, उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे बायोटिक की फ्रूट ब्राइटनिंग लिप बाम। अगर आप अपने लिप्स को ना मॉइस्चराइज़ नहीं करोगे, अगर आप मैट लिपस्टिक लगाते हो, कोई भी लिक्विड लिपस्टिक लगाते हो, तो आपके लिप्स में ना क्रैक्स से दिखने लग जाते हैं, वो इसी वजह से दिखते हैं। इसीलिए ऑलवेज जब भी आप लिपस्टिक लगाते हो ना, मेक श्योर कि आप अपने लिप्स पे लिप बाम को ज़रूर अप्लाई किया करो। सो, मैंने भी कर ली है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ कंसीलर, ये भी Maybelline Insta Age Rewind concealer है। इसे मैं अपने फेस में बेसिकली जो मेरे फेस के हाई पॉइंट्स हैं, जहाँ पे फेस पे लाइट जब पड़ती है ना, वो उभर के आते हैं, वहाँ पे इसे अप्लाई कर लूँ। देख सकते हैं जैसे आइज़ के अराउंड हो गया, नोज़, चिन एरिया हो गया, सेंटर ऑफ the nose हो गया, फोरहेड हो गया, चीक्स के बीच, और ना जैसे हम कॉन्टोर करते हैं ना जहाँ पे, उसके बिल्कुल नीचे करेंगे। उसके साथ क्या हो गया कि नेचुरली जो कॉन्टोरिंग की शेप होती है ना, हमारा फेस में जो नेचुरल कट है ना, वो दिखने लग जाता है। जैसे मैं अप्लाई करूँगी आप देख सकते हैं नेचुरली से ना वो कंटोर जो है ना वो दिखने लग जाता है। और पता नहीं मैंने क्या क्या अब यहाँ पे बकबक की होगी। सो बेसिकली जो मैंने Makeup किया उसके बारे में आपको बता देती हूँ। सो, उसके बाद मैंने मिनी ब्यूटी ब्लेंडर लिया, then उसे अच्छे से ब्लेंड आउट कर लिया डैबिंग फॉर्म में, ठीक है। जहाँ पे आपने कंसीलर प्लेस किया है सिर्फ उसी जगह पे ही आपको ब्लेंड करना है, ठीक है। बेसिकली मोटिव ही हमारा यही है कंसीलर का कि जहाँ पे अप्लाई किया है वो जो फीचर्स हैं उभर के आए। अगर हम उसे फुल फेस पे स्प्रेड कर लेंगे ना तो कंसीलर का कोई मोटिव ही नहीं रह जाता है। सिर्फ उसी जगह पे ही आपको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है कंसीलर को। नेक्स्ट बारी है पाउडर सेटिंग की, उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मार्स का ट्रेंड सेटिंग लूज़ पाउडर। आप कॉम्पैक्ट भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं ऑलवेज़ लूज़ पाउडर है ना वही प्रेफर करती हूँ, क्योंकि इसके साथ ना आपके बेस जो है पैची पैची सा नहीं बनता है, फेस पे क्रैक से विजिबल नहीं होते हैं। सबसे पहले ना आपको क्या करना है, जब भी आप पाउडर सेटिंग करते हो आपको सबसे पहले अपनी अंडर आई एरिया ही कवर करना है, क्योंकि आपने देखा होगा कि हमारे अंडर आई के नीचे ना लाइन सी दिखने लग जाती हैं। सो, इसी वजह से दिखती हैं। सबसे पहले आप अपनी अंडर आई एरिया पे पाउडर को अप्लाई करो, then अपने फुल फेस को सेट कर लो। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ आई मैजिक की ये वाली पैलेट, इसमें ब्लशर शेड्स भी हैं, कॉन्टोर शेड्स भी हैं। इसी पैलेट्स में से आज मैं अपने फेस को कॉन्टोर करूँगी। उसके लिए मैं ये वाला एंगुलर ब्रश यूज़ कर रही हूँ। मैंने थोड़ा सा प्रोडक्ट लिया, then उसे डस्ट ऑफ किया, then अपने चीक से कॉन्टोरिंग करनी स्टार्ट की। बहुत ही मिनिमम सी कॉन्टोरिंग करूँगी, ज़्यादा हार्श कॉन्टोरिंग नहीं करूँगी। अपनी चिन पे कॉन्टोरिंग कर ली मैंने, then अपने फोरहेड पे थोड़ी सी कंटोरिंग कर ली। बेसिकली कंटोरिंग के साथ ना हमारे फेस के फीचर्स जो हैं शार्प हो जाते हैं। मेरी नोज़ फ्रंट से थोड़ी मोटी है तो मैंने फ्रंट में थोड़ी थोड़ी सी हल्की सी नोज़ को शार्प करने के लिए फ्रंट की साइड भी कंटोरिंग कर ली, then उसे अच्छे से ब्लेंड आउट भी कर लिया।
नेक्स्ट यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैं ब्लशर, थोड़ा सा पीची सा ब्लशर है, ठीक है, वो मैं अप्लाई कर रही हूँ। ज़्यादा ब्लशर नहीं अप्लाई करूँगी, बहुत ही कम, बहुत सटल सा ब्लशर जो है वो अप्लाई करूँगी, ठीक है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर, इसका शेड है ज़ीरो थ्री। बहुत ही अच्छी कवरेज वाला ये हाइलाइटर है, बहुत ही अच्छा सा ना ग्लो ऐड ऑन कर देता है आपके फेस को। सो, ज़्यादा हम हाईलाइट नहीं करेंगे क्योंकि देख सकते हैं आलिया भट्ट ने ज़्यादा जो हाईलाइट नहीं किया हुआ है अपने फेस को। सो, बहुत ही कम हम हाईलाइट करेंगे। उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये वाला एंगुलर ब्रश। बेसिकली जो हमारी यहाँ पे बोन दिख रही है ना, ठीक है, चीक्स के ऊपर, यहाँ पे हमें हाईलाइटर अप्लाई करना होता है। सो, मैंने यहाँ पे हाईलाइटर अप्लाई किया, then उसे अपने ब्लशर के साथ थोड़ा सा मिक्सअप कर दिया। सेम ऐसे ही दूसरी साइड भी, then अपने लिप्स के ऊपर थोड़ा सा हाईलाइट कर लिया, centre of the nose highlight कर लिया, फोरहेड सभी जगह पे हाईलाइट कर लिया। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड के आईब्रो पैलेट। इसमें से डार्क ब्राउन कलर के साथ अपने ब्रोज़ को फिल कर रही हूँ, ठीक है, जो मेरे गैप्स हैं उसे फिल कर रही हूँ। अच्छे से शेप अप हम अपने ब्रोज़ को करेंगे। Then जो स्पुली ब्रश होता है उसके साथ जो भी एक्सेस प्रोडक्ट है वो मैं रिमूव कर रही हूँ। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे यूज़ किया फेसेस कनाडा की पैलेट, आई शेडो पैलेट। इसमें से जो ये न्यूट्रल सा ब्राउन, लाइट ब्राउन कलर है ना, इसे मैं अपने पूरे आईलिड पे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। कोई भी और कलर हम नहीं लेंगे, सिर्फ इसी कलर के साथ अपना पूरा जो आईलिड एरिया है ना वो कवर करेंगे। Then जो एजेस हैं उसे अच्छे से ब्लेंड आउट कर लेंगे। बहुत ही ब्यूटीफुल सा look क्रिएट होगा इसके साथ। सेम ऐसे ही मैं अपनी दूसरी आई पे भी कर लूँगी। सेम इसी कलर को मैं अपनी लोअर लैश लाइन पे भी अप्लाई कर लूँगी, then उसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ फेसेस कनाडा का काजल। जैसे कि आप देख रहे हैं कि आलिया भट्ट ने काजल ही अप्लाई किया है लाइनर की जगह ऊपर और नीचे, then उसे अच्छे से ब्लेंड किया हुआ है। सो, मैंने पहले नीचे काजल अप्लाई कर लिया, then मैंने जहाँ पे हम आई लाइनर लगाते हैं वहाँ पे काजल अप्लाई कर लिया। Then मैंने ना आई शेडो पैलेट में से जो डार्क ब्राउन कलर है ना उसमें से थोड़ा ब्रश में थोड़ा सा वो लेके ना, then उस काजल को मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया, अच्छे से स्मज आउट कर लिया है। देख सकते हैं जैसे जैसे मैं कर रही हूँ आपको बिल्कुल वैसे ही करना है। Then मैंने ऊपर जो मैंने काजल लगाया था लाइनर की जगह पे, वहाँ पे भी अच्छे से उसे स्मज कर लिया है। सेम दूसरी आई पे भी मैं अच्छे से स्मज कर लूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ mascara. Mascara same Faces Canada का। अब अपनी लोअर लैशेज़ और अपर लैशेज़ दोनों में मस्कारे को अप्लाई करूँगी। बहुत ही अच्छा मस्कारा है ये वाला।
नेक्स्ट आलिया भट्ट ने बहुत न्यूड सी लिपस्टिक लगाई है, बिल्कुल लाइट सी। मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ इनसाइट की क्रियोन लिपस्टिक, इसका शेड नंबर है थर्टीन। बहुत ही अच्छा लाइट सा शेड है, बिल्कुल एग्जैक्टली जैसा मुझे चाहिए था इस look के लिए, बिल्कुल वैसा ये शेड है। सो, बस यहाँ पे मैंने बोला था कि मेरा Makeup कंप्लीट है। मैं फाइनल जो अपना रेडी वेडी होके आती हूँ, इयरिंग्स वगैरह डाल के आती हूँ, साड़ी वगैरह जो वेयर करके आती हूँ। So here is the final look. मैंने देख सकते हैं इयरिंग्स डाल लिए हैं, जिस कलर की साड़ी आलिया भट्ट ने डाली है वैसे ही कलर की डाली है, एग्जैक्ट मैच नहीं हो रही है बट फिर भी काफ़ी हद तक अच्छी लग रही है ये। सो, मैंने कोशिश की है कि एग्जैक्ट जैसे उन्होंने look जो है वो किया है झुमका में, एग्जैक्ट वैसा ही look क्रिएट करूं। सो, मैंने ट्राई किया है, I hope आपको अच्छा लगा होगा। कैसा लगा है आपको ये look मुझे कमेंट में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको ये look अच्छा लगा है, पसंद आया है, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बेल आइकॉन है उसे भी हिट कर लीजिएगा ताकि जो मेरी न्यू वीडियोज़ हैं उनकी नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। सो, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.